आए बच्चो, सोशल साइंस के एक्जम सिर्फ दो दिन दूर है लेकिन दर जो है हिस्ट्री का वो दूर नहीं हो पा रहा है तो फटा-फटीन टिप्स दे देती हूँ जिससे इतिहास में इतिहास क्रियेट कर पाओगे आप सबसे पहले बचे हम जब किसी मूवी को देखते हैं तो कैसे वो कहानी याद रहती है क्योंकि कहानी की तरह देख रहे है मूवी की तरह नहीं वैसे ही इस शाप्टर को कहानी की तरह देखो सारे elements याद रहेंगे दूसरा हर एक event को आप एक दूसरे event से connect करो ताकि आपको order of occurrence याद रहें दूसरा उसके पीछे की वजह भी याद रहेगी क्योंकि इसी पर big questions based आते है what was the reason what led to this etc right so हमेशा याद रहतना event one event two event three event one will always be the cons उसके जो result होंगी will be the cause of event two और फिर उसके cause का result होगा event three is order thought हमें dates पे focus करके याद रखने के चकर में अपने आपको distract पर परिशान नहीं करना है dates नहीं आद रहें तो 1940s 1960s ऐसा लिख देना ठीक है all the best take care